हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्स रोग सम्मों दथा वैसन मुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ अभी अभी साउथ में मतलब दक्षिन भारत में काफी सारी हलचल मच गई है क्योंकि तेलबू न्यूच चैनल जो थी उसके एंकर राधिका रेड़ी उसने खुदकुशी कर लिया एक एप्रिल दोजार अठरा को उसने खुदकुशी किया पांचवी मंजिल से वो कूद गई उसने चिठ्थी में लिखा है कि माय ब्रेन इस मा एनिमी मतलब मेरा जो मस्तिष्क है ब्रेन जो है तो वो ही सबसे बड़ा मेरा दुश्मन है मानुवी ब्रेन जो है मस्तिष्क भेजा जिसको बोल सकते हैं और मन इनके जगडे में उसके ब्रेन ने विजय प्राप्त कर लिए ऐसा क्यों होता है देखो हमारी इंस्टिंक्ट जो है इंस्टिंक्ट वो रहती है कि नहीं हमने जीवन जीना चीए मतलब हर एक को जीवन जीने की बहुत इच्छा होती है मरने की किसी की इच्छा होती नहीं है फिर जब मरने की किसी की इच्छन नहीं है फिर आदमी खुदकुशी क्यों कर लेता है क्या प्रॉब्लम है उसने वो जो परची लिखी है उसने लिखा आधि my brain is my enemy उनको ऐसा रखता भी है जो भी खुदकुशी कर लेते हैं इस लगता है कि अभी जीना जो है, वो ज्यादा दर्द भरा है, अभी जीना जो है, वो ज्यादा दर्द दे रहा है, It is more painful, तो इससे अच्छा में मर गया या मर गई तो अच्छा है, यहां से छुटकर पाएंगे, मतलब जीना जो है वो भी तकलिफ दे हो गया है इसे अच्छा मर गये तो अच्छा है और इसलिए वे वो खुद कुशी कर लेते हैं क्योंकि हमारा जो है पेन प्लेजर प्रिंसिपल है जीवन जहां पेन है वो काम नहीं करेंगे जहां प्लेजर है वो करेंगे तो now it is less painful to die कम दर्द भराय भी मर जाना जो राधिका रेटी थी वो उसका तलाख हो चुका था सिंगल पेरेंट थी उसकी जो लड़की है उसको आटिजम है और उसने कभी ऐसा बाहर बताया नहीं कि वो निराश और हताश है और उसने खुद कुशी कर लिए एक्चुली आत्मत्या करना है खुद कुशी करना है उसके लिए बहुत सास लगता है वो कहां से आता कहां से वो आता इसलिए है कि वे जीना भी मुश्किल होगा है मतलब वो बहुत तकलिब दे है तभी मर जाना अच्छा है जो हमारे देश के आकड़े है 2015 के उसके मुताबिक हमारे देश में एक लाग तेहतीस हजार छेसो तेहीस लोगों ने खुद कुशी कर लिया और नैशनल क्राइम रेकॉर्ड ब्यूरो जो है उसके अनुसार पंचेण हजार दोसो अठासी 95,288 उसमें के पुरुश है और 42,088 महला है उसमें से ये देखा गया कि नियूरो साइकेट्रिक इल्नेश है मतलब जो बिमारी है मनोविकार वो 42 प्रतिशत लेडिस में दिखाई गई और 29 प्रतिशत पुरुश में मानसिक बिमारी दिखाई गई लोंको मानसिक बिमारी थी जब डिप्रेशन होता है तो ऐसा इक यो सिर्फ मानसिक है हो सकता है किiri गई शरीक बिमारी वो उसके वज़े से डिप्रेशन आये हुआ है तो फो भी हमको देखना पदता है साइकेट्रिष्ट कि उसको डिप्रेशन जो है मतलब निराश और हताश जो है या दिन बर अच्छा रहना, शाम को जाए तकलिव हो जाना, खाना-खाने की इच्छा नहीं होना या जपल खाना, कभी किसका वज्जन कम हो जाता है या जपल जाता है, कोई काम में अमजह नहीं आता, खुशीं नहीं लगते उसको कोई कंग, गुमना फिरना उसका कम हो जाता है, हल्चल कम हो जाती है, बहुत ठकाना जाती है, ठक जाता है आदमी, कोई काम में मन ने लगता, अटेंशन कॉंसेंटरेशन ने होता, और खुदकुश के विचार बार बार आते रहते हैं, बिना कुछ वज़ा होगे, और फिर इसमें यदि कुछ ज़्यादा है, मतलब कुछ कारण है, तो फिर प्राब्लेम हैं, मतलब ऐसा है कि बिना कारण का डिपरेशन आता है, जिसमें केमिकल लोचा होता है, और फिर डिपरेशन कोई कारण से आ गया, जो हम देखते हैं कि बहुत बड़े-बड़े इंडस्टियलिस्ट है, उ इसे जो लोग है, वो खुद कुछ एकदम फटाक से कर लेते हैं, तो यह जो लक्षन है, यह लक्षन में यह देखना है, कि बहुत सिर्फ डिपरेशन से है, जिसमें कोई प्राब्लेम नहीं है ब्रेंद में, मांसिक बीमारी है, या फिर कोई शारिक बीमारी है, उसकी वज है कि बहुत पुरानी बीमारी है, उस से डिपरेशन आ सकता है, तो यह थे तेखना है कि कि डिप्रेशन आने के लिए मतलब सिर्फ डिप्रेशन ही है उदास हिंता है कि कोई शारिक करण से डिप्रेशन आया हुआ है इसलिए अभी हमारा एक citizen करके एक मतलब नागरी करके हमारा यह फ्रस बनता है कि हमारे आसपास हिरी ऐसे कुछ लोग है तो वो खुद हिरी जाते नहीं है डॉक्टर के पास में तो उनको उनकी सलह जाना और उनको डॉक्टर के तरफ लेके जाना क्यों Dafür अभी कुछ बचा हीं नहीं है मेरे जीवन में बाहर से अच्छे दिखते हैं, अंदर से पता नहीं क्या चल रहा है दिमाग में, इसके उपाय क्या है, कि एक तो दबाई लेना, मेडिसिन लेना, फिर ज्यादा डिपरेशन नहीं, तो रेगुलर एग्जरसाइस कसरत करते हैं, रेगुलरली, सकारात्मक पढ़ाई करना, मतल लोगों से मिलना, जुलना, आके लिए रहने का नहीं है, और साइको थेरिपी कर लेना, काउंसिलिंग कर लेना, साइकेटिस को मिलके, काउंसिलिंग करके, जो विचार जो दिमाग में आ रहे है, तो उसके लिए कॉगनिटिव भेवर थेरिपी है, CBT है, मैं खुद हिपनो साइको थेरिया, तो साइको थेरिपी, मानसवचार, उसके साथ सद्दवाई, यह दि करते है, तो फिर से जो नौबत आई, और राधिका रेड़ी के जो डेट से, जो नया विचार एकदम चालो हो गया, यह ऐसा कैसा हो सकता है, ऐसा कैसा हो गया, तो इसके लिए हम सतर के जान हम पचा पाएंगे, आपके संपर्ग में काँवी सारे लोग हों की कि 10-15 परेशन लोगों को डिप्रेशन कभी ना कभी जिंदगी में आता है, तो काभी सारे ऑसे लोगों कि आजुवाजु में 10-15 प्रतिशत लोग है जिनको कभी ना कभी उपर नीचे वो दिमाग का emotions हो जाता है तो उनको detect करो उनको सलादो ये वीडियो लोगों को share करो उनको मतलब specialist को मिलने के लिए सलादो आपको ये वीडियो अच्छा लागा तो जरू सब्सक्राइब करो मेरी चैनल को और वो बेल का जो चिनना आता है उसके उपर आप प्रेस करते हो तो मेरे चैनल के नोटिफिकेशन आपको मतलब वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार आजाएंगे आप जरूर आपके फेस्बूक के उपर वाट्सएप ग्रूप के उपर जरू शेर करो थैंक्यू वेरी मच्छ